नमस्कार, NDTV India में आपका स्वागत है। मैं हूं Manoranjan Bharati. आज चर्चा करेंगे विपक्ष की, क्या विपक्ष एकजुट हो पाएगा? 2024 के लिए विपक्ष के पास क्या प्लान है, 2024 की क्या व्यूह रचना है, एक चक्रव्यूह की तैयारी की जा रही है, उस चक्रव्यूह में क्या है, कौन-कौन से लोग हैं जो कि 2024 के लिए एक चक्रव्यूह रचने की कोशिश कर रहे हैं। उसमें नीतीश कुमार हैं, Kharge साहब हैं, शरद पवार, इन तीन नेताओं का नाम सबसे पहले लिया जा रहा है। और इसमें जो है आप देख सकते हैं कि कैसे कैसे मुलाकातों का दौर चला है। राहुल गांधी पहुंचे हैं Kharge साहब के यहाँ, उसके बाद नीतीश कुमार आते हैं, वो Kharge साहब से मिलते हैं और उसके बाद उस, उस मीटिंग में राहुल गांधी भी होते हैं, जेडीयू के नेता होते हैं। उसके बाद नीतीश कुमार जाते हैं केजरीवाल के यहाँ, उनसे मुलाकात करते हैं। नीतीश कुमार जो है वामपंथी नेताओं के पास जाते हैं, उनसे मुलाकात करते हैं। उसके बाद जो है शरद पवार आते हैं दिल्ली, उनकी मुलाकात होती है Kharge साहब से और एक रचना, व्यूह रचना कहें या रणनीति तैयार की जाती है। तो इसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी? इसकी शुरुआत हुई थी पिछले महीने जो संसद का सत्र चल रहा था वहाँ से। संसद का सत्र आपको मालूम है चल नहीं पाया, सरकार और विपक्ष के बीच जो है गतिरोध बना रहा, लेकिन संसद सत्र के खत्म होने के वक्त एक जो है Kharge साहब ने एक रात्रि भोज रखा था जिसमें 18 दल के नेता वहां पहुंचे थे। शिवसेना उसमें नहीं आई थी और उन्होंने सावरकर के मुद्दे पर उस डिनर मीटिंग का विरोध किया था, लेकिन 18 दल के नेता वहां पहुंचे थे। उस बैठक में राहुल गांधी भी मौजूद थे, सोनिया गांधी, शरद पवार, ये सभी जो है वो 27 मार्च की मीटिंग की बात मैं कर रहा हूँ, उस मीटिंग में मौजूद रहे और वहां पे पहली बार दिखा कि विपक्षी एकता जो है वो क्या संभव है सदन के बाहर भी, क्योंकि सदन के अंदर जो सभी विपक्ष जो है एकजुट रहे, उसमें सारे विपक्ष थे और उन्होंने एक जो है सरकार को और बाकी दल जो है वो जो है वो एकजुटता उन्होंने दिखाई है। अब वहां से ये जो एकता शुरू हुई है, तब बात होना शुरू हुआ कि क्या हम इसको आगे ले लेके जा सकते हैं। अब अब हम 27 मार्च की बात हमने कर ली, अब हम 12 अप्रैल की बात करते हैं, इस महीने की बात करते हैं। Kharge के के घर पर नीतीश कुमार और तेजस्वी पहुंचते हैं, बैठक में राहुल गांधी भी मौजूद होते हैं। अब यहाँ पे अगले दिन जो जो बैठक होती है उसमें जो है नीतीश कुमार जाते हैं, अरविंद केजरीवाल से मिलते हैं, लेफ्ट के नेताओं से मिलते हैं। अब यहाँ पे एक जो है रणनीति बनाई गई है। ये रणनीति बनाई गई है कि तेजस्वी यादव जो है वो इस मीटिंग, इस सारे मीटिंग में है, वो जो है अखिलेश यादव से भी मिलेंगे और अखिलेश यादव से बात करेंगे उत्तर प्रदेश में क्या किया जा सकता है। Kharge और राहुल गांधी की शरद पवार से मुलाकात होती है, उसी दिन शाम में जो है पवार साहब दिल्ली आते हैं इस मीटिंग में, और इस मीटिंग में कई चीज़ें तय की जाती है कि नवीन पटनायक से कौन मिलेगा। तो ये ये तय किया गया है कि नीतीश कुमार और शरद पवार संपर्क करेंगे। जगन मोहन रेड्डी का क्या करना है, क्योंकि वो एक महत्वपूर्ण इलाज हो सकते हैं विपक्ष के, अभी तक विपक्ष के खेमे में है नहीं, वो अलग थलग रहते हैं और गाहे बगाहे हमने देखा है कि वो राज्यसभा में जब भी बीजेपी पर संकट आया, सरकार पर संकट आया है, उन्होंने जो है वो सरकार का साथ दिया है। लेकिन यदि बीजेपी आंध्र प्रदेश में जो है चंद्रबाबू नायडू के साथ जाती है, तब जगन जगन मोहन रेड्डी क्या करेंगे? तो अभी जगन मोहन रेड्डी को छोड़ दिया गया है, लेकिन उनसे भी मुलाकात की जाएगी, बातचीत की जाएगी। अब सबसे बड़ा सवाल होता है कि उन राज्यों में क्या किया जाए, कैसे अप्रोच किया जाए जहां पे कांग्रेस और जो क्षेत्रीय दल है वो आमने सामने है और जहां पे वो विधानसभा का चुनाव एक दूसरे के खिलाफ लड़ती है। जैसे कि बंगाल की बात करते हैं, जैसे कि हम तेलंगाना की बात करते हैं, यानी ममता बनर्जी और चंद्रशेखर राव की बात करते हैं, जैसे कि केरल की बात करते हैं, वहाँ लेफ्ट फ्रंट और यूडीएफ और एलडीएफ के बीच में जो है वो लड़ाई होती है। अब यहाँ पे क्या करेंगे? यहाँ पे ये रणनीति बनाई गई है कि इन नेताओं को भले ही कांग्रेस के नेताओं से मिलने से परहेज हो, वो दूरी बना के रखना चाहते हैं, तो यहाँ पर उन नेताओं को भेजा जाए जो कांग्रेस के सहयोगी हैं। जैसे कि नीतीश कुमार जो है वो केसीआर से मिलेंगे, तो नीतीश कुमार केसीआर से मिलेंगे। या आपको याद दिला दें कि चंद्रशेखर राव पटना आए थे, नीतीश कुमार के साथ उन्होंने संवाददाता सम्मेलन किया था। जब वहाँ पे रैली हुई थी खम्मम में, वहाँ पे ढेर सारे विपक्ष के नेता गए थे। तो इसलिए नीतीश कुमार को कहा गया कि आप चंद्रशेखर राव से मुलाकात करें। उसी तरह शरद पवार से भी कहा गया कि वो भी चंद्रशेखर राव से बातचीत बातचीत करेंगे। उसी तरह ममता बनर्जी के, के बारे में कहा गया कि नीतीश और जो, जो पवार साहब हैं वो उनसे बात करेंगे। तो इन सब नेताओं को ये जिम्मेदारी दी गई है कि वैसे दल से बातचीत करने के लिए जहां पे कांग्रेस जो है वो डायरेक्ट फाइट में है इन दलों के साथ। अब आते हैं, अब महाराष्ट्र की बात करते हैं। सोमवार को यदि यानी दो दिन बाद जो है वो वेणुगोपाल जाएंगे उद्धव ठाकरे से मिलने के लिए। अब ये मामला काफी दिलचस्प है। मामला इसलिए दिलचस्प है, जैसा मैंने शुरू में बताया कि 27 मार्च को जो बैठक हुई थी सभी विपक्षी दलों के, जिसमें कहा गया कि 18 दल आए, उसमें से शिवसेना मिसिंग थी। शिवसेना ना इस बात से नाराज थी कि राहुल गांधी ने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में सावरकर को लेकर के एक बात कही जो शिवसेना को पसंद नहीं आया।
उस मीटिंग में शरद पवार ने राहुल गांधी को यह समझाने की कोशिश की कि वो उन मामलों पर बयान देने से बचें जिस पर कि उनके सहयोगी दल संवेदनशील है, यानी उन मामलों पर, भावनात्मक मुद्दों पर राहुल गांधी बयान ना करें। अब लगता है कि उसी क्षेत्र में, उसी दिशा में प्रगति हुई है। सोमवार को वेणुगोपाल जो है उद्धव ठाकरे से मिलेंगे। राहुल और उद्धव ठाकरे की मुलाकात भी होनी है, ये संजय राउत ने बताया है। और जब इन दोनों में नेताओं की मुलाकात होगी तो जरूर सावरकर का मुद्दा उठेगा। शरद पवार और उद्धव उद्धव ठाकरे जो है वो पहले ही उनकी मुलाकात हो चुकी है। तो आप कुल मिलाकर ये कह सकते हैं कि विपक्ष ने एक घेरेबंदी करने की कोशिश की है। अभी जो है वन टू वन एक एक करके मुलाकात हो रही है और और सब सब नेताओं को जिम्मा दे दिया गया है कि आप किससे किनसे किनसे बात करेंगे। उसके बाद ये सभी नेता जो है इस महीने दिल्ली में इकट्ठा होने वाले हैं। उसके बाद ये सभी बैठ के तय करेंगे कि किन मुद्दों पर आगे जाना है। 224 के लोकसभा चुनाव के लिए कौन से ऐसे मुद्दे हैं जो लोगों को अपील करते हैं, सबसे बड़ा मुद्दा क्या है। अलग-अलग पार्टियों के अलग-अलग मुद्दे हो सकते हैं, लेकिन पिन पॉइंट करके दो तीन मुद्दे को सामने लाया जाएगा और उसके बाद ये सारे विपक्षी नेता देश भर में दौरा करना शुरू करेंगे। तो ये एक रणनीति है जो कि विपक्ष ने बनाई है। देखते हैं कितना कारगर सिद्ध होता है। आज इतना ही, नमस्कार।